हेलो फ्रेंड्स, तो देखिए इस तरह की वीडियोस हम आमतौर पे नहीं बनाते हैं, थोड़ा सा अनकन्वेंशनल है हमारे लिए भी, बट इस वीडियो को बनाने के पीछे कुछ रीजंस हैं क्यों बना रहे हैं। बिकॉज पहले क्या था कि हम यूजुअली इस तरह के हम लोग गाइडेंस से रिलेटेड स्ट्रेटजी से रिगार्डिंग वीडियोस बनाया करते थे, बट अब जैसे आपको पता होगा कि हम थोड़े से प्रोग्राम्स भी रन करते हैं, तो उसमें जैसे आरंभ बैच है तो आरंभ बैच में वन में ऑलमोस्ट एट्टी स्टूडेंट्स थे और उनमें से ट्वेंटी, ट्वेंटी टू और ट्वेंटी थ्री स्टूडेंट के साथ लगातार वन टू वन इंटरेक्शन होने की वजह से एक थोड़ा सा क्लोजनेस बॉन्डनेस टाइप का बन चुका है। तो उनसे जब रेगुलरली इंटरवल पे बातें करने से चीज़ें पता चली regarding many of the things, because अगर आप देखें काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो लास्ट ईयर काफ़ी सारे प्रोग्राम्स में थे, कुछ इस साल भी हैं, ऑनलाइन में हैं, ऑफलाइन में हैं। Then I got to know about things, ठीक है। पहले मुझे पता नहीं था क्योंकि मैं उतने कोई भी इस तरह के कोर्सेज प्रोग्राम इन सभी में उतना पार्ट नहीं था, सी ए पी एफ के पर्टिकुलरली मैं बात कर रहा हूँ। तो मुझे रियलाइज़ हुआ और चीज़ें पता चली, दैट वाज समथिंग जो मतलब मैं एक्सपेक्ट नहीं कर सकता था, मतलब इतना ज़्यादा भी हो सकती हैं चीज़ें, तो वो सारी चीज़ें मुझे पता चली। ऑल्दो मैं देखिए सारी कुछ चीज़ें यहाँ पर बताई नहीं जा सकती, अगर होता तो डेफिनेटली मैं एग्जैक्टली नाम ले लेके बता सकता था, बट हाँ मतलब नाम लेके तो बता नहीं सकते, बट डेफिनेटली कुछ चीज़ें हैं जो बताई जा सकती हैं, कुछ एनालिसिस है जो बताई जा सकती हैं, तो वो चीज़ मैं आपको यहाँ पर थोड़ी सी बताने की कोशिश करूँगा, ताकि ऑल दो देखिए सी ए पी एफ के सभी स्टूडेंट तक तो हमारी रीच नहीं है, ऑल दो अगर आपके सपोर्ट रहा तो डेफिनेटली बनेंगे, बट जितने भी हैं दो सौ, चार सौ, पाँच सौ बच्चे जो भी देखेंगे, जो देखेंगे उनसे सिर्फ एक रिक्वेस्ट होगी, आखिरी तक देख सकते हैं, ज़्यादा लंबी वीडियो मैं नहीं बनाऊंगा, बट डेफिनेटली कि आपको नई इंसाइट देखने के लिए मिलेगी। कम से कम वो इस ट्रैप में ना फंसें और थोड़ा सा चीज़ों को एप्लीकेशन बेसिस पे समझने की कोशिश करें कि क्या है नहीं है, तो उनके लिए ये ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, ठीक है। तो थोड़ा सा मैं एनालिसिस बताऊँगा, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम लोग थोड़ा सा पेपर टू को समझने की कोशिश करते हैं। मैंने काफ़ी सारी वीडियोस में भी बताया है कि जब मैं पेपर टू की आइडियल प्रिपरेशन की बात करता हूँ, स्ट्रेटजी की बात करता हूँ, मैं करूँ या कोई भी और डिफरेंट टॉपर्स हैं अगर वो करते हैं, तो आप देखेंगे कि बेसिकली स्टार्टिंग कहाँ से होती है, तो स्टार्टिंग हमारी होती है पी वाई क्यू से, पी वाई क्यू की एनालिसिस से, ठीक है। सिलेबस भी है बट सिलेबस उतना ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव नहीं है, कुछ कीवर्ड्स दिए गए हैं बट उतना उससे आपको क्लैरिटी नहीं मिलती जितना आपको पेपर टू के प्रीवियस ईयर से देखने के लिए मिलती हैं। तो सबसे पहले जब हम प्रिपरेशन की बात करते हैं तो फर्स्ट स्टेप आता है पी वाई क्यू एनालिसिस की। And in P Y Q analysis basically हम करते क्यों हैं, तो हम अगर देखें कि पी वाई क्यू एनालिसिस हम बेसिकली करते हैं टू नो द ट्रेंड. हम बेसिकली ट्रेंड जानना चाहते हैं, हम जानना चाहते हैं कि किस नेचर के क्वेश्चंस आ रहे हैं, हम ये जानना चाहते हैं कि किन कौन कौन से थीम से क्वेश्चंस आते हैं, कितना लेंथ एंड ब्रेथ तक हमें कवर करना है, कितने डेप्थ तक हमें जाने की ज़रूरत है, ये सभी चीज़ें जो है वो हमें पी वाई क्यू एनालिसिस से पता चलती है। देन सेकंड स्टेप हमारा क्या होता है, तो सेकंड स्टेप हमारी होती है कंटेंट बिल्डिंग, यानी जब हम समझ जाते हैं कि किस तरह से कौन कौन से थीम्स हैं जो हमें कवर करने चाहिए तो उसके लिए फिर हम वर्क करते हैं कंटेंट बिल्डिंग पे काम करते हैं। इसमें स्टैटिक भी हो जाता है करंट करंट टॉपिक्स भी हो जाती हैं, ठीक है। Then coming to this after that हम क्या फोकस करते हैं प्रैक्टिस पे फोकस करते हैं, ठीक है। उसके बाद हम प्रैक्टिस पे फोकस करते हैं और प्रैक्टिस में दोनों चीज़ें आ जाती हैं, जो कि है time management and then time management and then your brainstorming ठीक है। ये कॉम्पोनेंट है। और अगर आप देखें, जो स्टूडेंट पी वाई क्यू एनालिसिस अच्छे से कर ले कंटेंट बिल्डिंग अगर अच्छे से कर ले प्रैक्टिस अच्छे से कर ले तो उसे पेपर टू में दिक्कत नहीं आती। ये एक आइडियल स्ट्रेटजी होती है जो बेसिकली फॉलो करनी चाहिए। आ, अगर जो स्टूडेंट इस तरह से फॉलो करता है उसके लिए काफ़ी बेनिफिट होती है ठीक है। अब मैं क्या आज बात करने वाला हूँ? आज मैं बात करने वाला हूँ वीडियो कोर्सेज़ के बारे में। वीडियो कोर्सेज पेपर टू इस तरह की सीरीज़ आपको देखने के लिए मिलेगी। आज मैं पेपर टू के वीडियो कोर्सेज़ की बात करूँगा ठीक है। क्यों मैं बात करूँगा? बिकॉज़ जैसे देखिए हम भी आरएम बैच करते हैं तो स्टूडेंट जब क्वेरी रेज करते हैं सबसे पहले आके यही पूछते हैं कि सर वीडियोस कहाँ होंगी? कोई ऐप है क्या आपकी? वीडियोस कहाँ मिलेगी? लाइव होगी ये नहीं? तो यानी कि आप देखिए कि कहीं ना कहीं एक माइंडसेट है कि वीडियो कोर्सेज पेपर टू के लिए काफ़ी यूज़फुल रहती हैं या फिर जो वीडियो कोर्सेज़ करा रहे हैं वो। तो मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ कि video courses are not useful. क्यों? मैं आपको थोड़ा समझाता हूँ। देखिए पी वाई क्यू एनालिसिस की अगर बात करें तो ऑलमोस्ट कोई उतना नहीं करता है, ठीक है, जहाँ तक मुझे पता है इन चीज़ें। जब हम कंटेंट बिल्डिंग की बात करते हैं तो आप देखेंगे कि जो भी इंस्टीट्यूट्स हैं, मैं कोई एक स्पेसिफिक को टारगेट नहीं कर रहा हूँ, ऑलमोस्ट जो भी आप देखेंगे तो वो आपको पेपर टू के वीडियो कोर्सेज देते हैं, ठीक है। और आपको कितने लेक्चर्स देंगे? थर्टी, फोर्टी, फोर्टी फाइव, इससे ज़्यादा कोई नहीं देता, ठीक है। थर्टी, फोर्टी, फोर्टी फाइव काफ़ी हैं, आप कुछ इससे कम ही देते हैं, बट मैंने एक आइडियल नंबर ले लिया थर्टी फोर्टी, ठीक है। अब थोड़ा सा देखते हैं इस चीज़ को। और एक वीडियो कितने का होता है? वन आवर मैक्सिमम, ये फोर्टी फिफ्टी मिनट्स का ही होता है, ठीक है। अगर आप देखें आ, कोई भी जैसे एक एक थीम ले लेते हैं इंटरनल सिक्योरिटी, ठीक है, या सेकंड थीम ले लेते हैं इंटरनेशनल रिलेशन, ठीक है। आप किसी भी सी एस सी इंस्टीट्यूट को देखें, अगर इंटरनल सिक्योरिटी वो कंप्लीट कराते हैं तो ऑलमोस्ट ट्वेंटी लेक्चर्स के अप्रॉक्स ले लेते हैं, कुछ टेन ट्वेल्व फिफ्टीन लेक्चर्स में भी कराते हैं, बट ट्वेंटी एक आइडियल होती है। सेम मैनर में I R twenty five lectures के अप्रॉक्स लग जाते हैं। आ, अगर देखेंगे एक lecture two and half hours और थ्री आवर्स के अप्रॉक्स होती है, यानी कि ऑलमोस्ट सिक्सटी आवर्स या फिफ्टी आवर्स आप मान लें, फिफ्टी आवर्स का कॉन्टेंट। एंड यहाँ पर अगर थ्री आवर्स के अनुसार सेवेंटी फाइव इतना करीब हो जाते हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो थर्टी और फोर्टी आवर्स में, थर्टी या फोर्टी आवर्स में, वो भी मैक्सिमम है, या फिफ्टी ही ले लें, इसमें वो पूरे कोर्स को कंप्लीट कराते रहे हैं, पूरे पेपर टू के कोर्स को। आप थोड़ा समझते हैं इस चीज़ को कि जब हम इंटरनल सिक्योरिटी की बात करते हैं, जो सी एस ई में भी ऑलमोस्ट जितनी चीज़ें कराई जाती हैं ninety percent, eighty ninety percent चीज़ें आपको करनी होती हैं। बिकॉज आप समझने की कोशिश करें कि पेपर टू में जितने थीम्स हैं कवर करने के लिए काफ़ी extensive, almost more than two hundred hours की लेक्चर्स की ज़रूरत पड़ेगी, एक आइडिया अगर मैं बात करूँ। लेकिन आप देखेंगे कि थर्टी फोर्टी लेक्चर्स में ऑलमोस्ट ये चीज़ें हो ही नहीं सकती। क्यों? क्योंकि अगर आप देखें कोई भी अगर बेसिक से बच्चा तैयारी करना चाहता है तो सिर्फ उसे ये समझने में कि ऐसे लिखते किस तरह से हैं, आर्गूमेंट लिखते किस तरह से हैं, रिपोर्ट लिखते किस तरह से हैं, क्या स्ट्रक्चर होता है, उसके लिए मिनिमम एट टू टेन आवर्स के लेक्चर्स की ज़रूरत है। देखिए, बताने के लिए तो यही बताया जा सकता है ना कि ऐसे में इंट्रो लिख लो, बॉडी लिख लो, कंक्लूजन लिख लो। इंट्रो में कोट से स्टार्ट करते हैं, बॉडी में चार पैरा बनेंगे, कंक्लूजन ख़त्म। ये भी बोलने का तरीका है। दो चार मिनट में, पंद्रह मिनट में एक वीडियो कंप्लीट होगा। और एक होता है कि पूरा अच्छे से एक्सप्लेन कर रहे हैं कि क्या आता है, कैसे आता है, इंटरलिंकिंग किस तरह से डेवलप करते हैं, किस तरह से थीम एड्रेस करते हैं, कौन से कीवर्ड को कहाँ किस पैरा में एड्रेस करते हैं, कौन से कीवर्ड से आपका इंट्रो बनता है, कौन से कीवर्ड से कौन सा आपका मेन कीवर्ड है जिसके अराउंड आपका बॉडी रोम करेगा। तो ये सारी चीज़ें जब आप डिटेल में बात करते हैं तो उसके लिए एट टू टेन आवर्स की ज़रूरत पड़ती है। बट अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो थर्टी फोर्टी आवर्स में चीज़ें हो जाती हैं। मतलब कह नहीं सकते कि क्या थर्टी फोर्टी आवर्स में होती है, आई डोंट नो। और वो भी उसमें भी अगर आप देखेंगे बहुत सारे लाइव होती हैं, तो आप समझ सकते हैं लाइव में तो और भी मतलब समझ सकते हैं, वहाँ तो डिस्कशन ही चले जा रहे हैं। इंडिया पाकिस्तान हो रहा है तो मतलब वो अलग ही अपना कहानी सुनाए जा रहे हैं, इंडिया चाइना हो रहा है तो, तो उसमें तो और भी मतलब रिकॉर्डेड हो तो फिर भी थोड़ा सा है स्कोप, बट मतलब समझ सकते हैं आप तो बहुत ही नेग्लिजिबल चांसेस हैं कि चीज़ें कवर। और ये तो सिर्फ एक दो थीम की मैंने बात की है, काफ़ी सारे और थीम्स हैं, वुमेन है, हेल्थ, पॉवर्टी, सोशल इशू से ले लेंगे तो एजुकेशन है, एग्रीकल्चर है, एनवायरनमेंट है, साइंस एंड टेक है, इंडियन इकनॉमी है। इंडियन इकनॉमी के बेसिक थीम्स आपको करने होते हैं। तो ये सारे थीम्स कभी भी कवर नहीं हो सकते। बट क्या है कि वो थर्टी फोर्टी आवर्स में हम क्या करा रहे हैं आई डोंट नो, तो कुछ कह नहीं सकते। बट यही है कि बस आप देख सकते हैं थर्टी फोर्टी लेक्चर्स में आपको, और आपको भी बहुत ही एक्साइटिंग लगता है। वो सिर्फ दिखने के लिए बहुत ही एक्साइटिंग होता है, बट वो एट द एंड आपके लिए यूज़फुल नहीं रहता, ठीक है। जो भी वीडियो कोर्सेज होते हैं दस बारह जो भी लेक्चर्स, जो भी फोर्टी लेक्चर्स के अप्रॉक्स आपको मिलती हैं, क्योंकि उसमें चीज़ें कवर हो ही नहीं सकती, ठीक है। और सिंपल सी है, वो एक लॉजिक होता है कि अगर टेस्ट सीरीज़ अगर हम लॉन्च करते हैं तो उसकी फ़ी लेट से थ्री के फोर के है। अगर उसी में हम वीडियो कंपोनेंट ऐड कर लें, twenty thirty forty lectures add कर लें, तो इसकी फ़ी सेवन के एट के नाइन के टेन के तक चली जाती है। तो ये है सिर्फ मेनली अगर फोकस करें तो मनी है बस, और कुछ नहीं, ठीक है। कमिंग टू दिस पार्ट, अब थोड़ा सा आ जाते हैं आगे। फिर क्या करेंगे कि वीडियो के बाद आपको क्या मिलेगी सर, टेस्ट सीरीज़ मिलेगी। क्या मिलेगी? Test series. टेस्ट सीरीज़ कैसे है, तो सेवन या टेन डेज़ पे आपको एक टेस्ट लिखनी है, उसकी इवेल्युएशन आपको देखने के लिए मिलेगी। इवेल्युएशन पे भी मैं भी आऊँगा, एक टेस्ट देखने के लिए मिलेगी। आप खुद समझे कि कोई स्टूडेंट जिसे बहुत ज़्यादा मतलब राइटिंग फियर है, वो लिख नहीं पाता, वो चीज़ों को सोचता है फिर उसको पेपर पे नहीं लिख पाता, वो कैसे एक सप्ताह में एक या दस में एक फुल लेंथ टेस्ट लिख सकता है? क्या ये कभी फीजिबल है? आंसर इज़ नो, बिकॉज अगर आप जब तक डेली प्रैक्टिस नहीं करेंगे वन क्वेश्चन टू क्वेश्चन की, तो क्या आप वो चीज़ कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। And then coming to the evaluation part, आप इवेल्युएशन तो मतलब कह ही नहीं सकते, क्योंकि इवेल्यूशन किस लेवल का होता है। मतलब अगर आप देखें, सिर्फ मतलब आपको ये बताया जाता है कि सर आपका कंक्लूजन सही नहीं था, आपका इंट्रोडक्शन और बेटर होना चाहिए, इंट्रोडक्शन शुड बी बेटर। अब वो बेटर कैसे हो वो कोई नहीं बताता। Then introduction should be catchy, ठीक है, एग्जामिनर को अट्रैक्ट करने वाला होना चाहिए, ऐसी ऐसी बातें वो लिखेंगे, लेकिन वो कैसे करें वो कोई नहीं बताता, ठीक है। मतलब इवेल्यूशन का मतलब क्या होता है, आपकी कमियां तो बताएं ही बताएं, साथ साथ क्या बताएं कि आप उसको इम्प्रूव किस तरह से कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको इम्प्रूवमेंट की कोई नहीं बताता कि कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। समझ रहे हैं इस बात को? तो आप खुद समझने की कोशिश करें इस चीज़ से कि क्या कभी भी थर्टी फोर्टी लेक्चर्स के थ्रू या कुछ टेस्ट आपको दस बारह टेस्ट के थ्रू क्या चीज़ें हो सकती हैं होलिस्टिकली कवर? नहीं। फिर भी मैं टेस्ट का तो चलिए ठीक है, बट क्या वीडियो लेक्चर्स कभी आपके लिए पेपर टू का सोल्यूशन हो सकता है? नहीं। हाँ, उनके लिए मनी मेकिंग सोल्यूशन हो सकता है, आपके लिए वो सोल्यूशन नहीं होगा, ये क्लियर समझ लें। पेपर टू की अगर होलिस्टिक प्रिपरेशन करनी है तो आपको पी वाई क्यू की एनालिसिस अच्छे से करनी होगी, खुद से कंटेंट बिल्डिंग पे फोकस करनी होगी, देन प्रैक्टिस पे, बिकॉज टॉपिक्स काफ़ी हैं। आप बिलीव नहीं करेंगे, हमारे आरंभ प्रोग्राम में अगर हम हंड्रेड प्लस भी टॉपिक्स करा रहे हैं, फिर भी काफ़ी सारे ऐसे टॉपिक्स लग रहे हैं कि अरे ये भी है, अभी है, ये भी है, ये भी है, तब भी हम कवर नहीं करा पा रहे हैं। हमने सोचा है कि बाद में उसमें अपडेशन चीज़ें करनी पड़ेंगी, और फिर भी तो आप समझें इस चीज़ को कि इट इज़ नॉट फीजिबल कि आप जो है वो थर्टी फोर्टी लेक्चर्स के थ्रू चीज़ों को कवर कर लेंगे। इससे बेहतर है कि मनी को अपना सेव करें और फोकस करें कि खुद से कंटेंट बिल्डिंग कर लें। ज़्यादा आपको है तो कहीं पे टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं, वो एक सोल्यूशन हो सकता है, लेकिन कहीं भी ये वीडियो कोर्सेज ये सारी चीज़ें सोल्यूशन नहीं हो सकती। आप इस चीज़ को समझने की कोशिश करें, इसीलिए आप इस थोड़ा वाइजली सोचें। इतना कॉम्प्रिहेंसिव, इतना डिटेल्ड है कि उस चीज़ को पेपर टू के वीडियो के थ्रू थर्टी फोर्टी लेक्चर्स के थ्रू कवर नहीं किया जा सकता। वो भले ही आपको देखने के लिए थोड़ा एक्साइटिंग लगेगा, but this can't be the solution, ठीक है। तो इस चीज़ को आप समझें। दैट्स वाई अगर आप देखेंगे कि हम लोगों ने क्या किया, P Y Q analysis, content building में काफ़ी सारे, फिर प्रैक्टिस, ये सारी चीज़ें की, क्योंकि पूरा एक स्ट्रीमलाइन बनाया, ठीक है। तो इस तरह से ही होता है प्रिपरेशन, अगर आप सच में समझें तो। बाकी अगर ये आपकी मर्ज़ी है, आप अगर चाहते हैं कि ठीक है वीडियो कोर्सेज सही हैं आपके लिए, आपके लिए वर्क कर रही हैं चीज़ें, तो ठीक है, आप मतलब जिस तरह से कर रहे हैं आप चीज़ों को कर सकते हैं। बस मेरा काम था यहाँ पर बताना कि सर अगर आप सोच रहे हैं कि पेपर टू के वीडियो कोर्सेज के थ्रू हम प्रिपरेशन कर लें तो वो फिजिबल नहीं है, चीज़ें कवर नहीं हो सकती उतने कम टाइम ऑन फ्रेम में, ठीक है। वो सिर्फ देखने के लिए आपको एक्साइटिंग हो सकता है, बट वो कवर नहीं हो सकती, ठीक है। तो यही सारी चीज़ें थी जो मुझे बतानी थी इसमें आ, कि don't run behind the courses, सबसे इंपॉर्टेंट है वीडियो कोर्सेज के पीछे ना भागें।
ये आपके लिए सोल्यूशन नहीं हो सकता। आप उससे बेहतर है कि खुद से प्रिपेयर करें, वो बेहतर सोल्यूशन हो सकता है, ठीक है। तो इसी तरह से मैं पेपर वन के वीडियो कोर्सेज़ के बारे में नेक्स्ट वीडियो में बात ज़रूर करूँगा। उसमें से रिगार्डिंग भी कुछ एक्साइटिंग बातें आपको देखने के लिए मिलेंगी और काफ़ी सारी चीज़ों पे अभी धीरे धीरे आपको चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी। तो इस तरह के वीडियोज़ और भी आगे मिलते रहेंगे आपको। बाकी अगर वीडियो आपको सही लग रहा है तो आप कमेंट सेक्शन में अपने फीडबैक ज़रूर दें एंड then आप शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड के साथ, ठीक है। इस तरह के वीडियो लेक्चर्स आते रहेंगे। बाकी जो भी बाकी इंस्टीट्यूट्स हैं जिनको लगता है कि आपके बारे में चीज़ें बताई गई हैं तो आप डिफरेंट आईडी के थ्रू नेगेटिव कमेंट्स कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में, ठीक है। I will happy to reply. Thank you.